असलाम अलेकूम, पैसे हैं आप सब, आज मैं बना रही हूँ बहुत ही हल्री कबाद, जो मैं मिसूर दाल में पुछ बेज़ेटिबल्स मिक्स करके बनाओंगी, आप उसको किसी वक्त भी बना सकते हैं शाम की चाय के साथ, और उन लोगों के लिए जो मीट खाना पसंद नहीं करते, उन के लिए ये बर्गर में आज़ पादिस्ट बेस्ट आप्शन है, और उसके इलावा, स्पेशली बच्चों के लांच बॉक्स में एक बेस्ट और सो बनाना शिरू करते हैं, रेड लेंटल मिक्स वेजल कबाब आप सबसे पहले लाइट साब बैजटेबस को फ्राइब कर लेते हैं, और उसके लिए जिटल बिट वन टी स्पून और शामिल करोनी में पैन में जिंजर गालिक पेस्ट और इसको 2 मिनट तक सौटे कर लेते हैं अब इसमें बाकी की तमाम वेजटेबस दाल देते हैं, पोटेटो, इसको मैंने फाइनली ग्रेट कर लिया है, बारी बारी ग्रेट कर लिया है काक्राइब यह भी पिल्क के लिए मारी बारी ग्रेल कहा है के लिए अने के लिक एर रखिवार रखिए सबस्ते रखिए खरें और वांदेया है अझावत है, अकण नवाद को था में दम आपना अझाई मैं ओर और को अचिए सँड़, которой सबसीवा कटेदेगे है और अल्ष ने खरें लेटि दिती कुछी सब्कार्ण के दो टो र Caribbean हमेश इसा टाइब फेरका चाले परे cya एयाँ कि मुझा को चिले नावडर, लाज़े प्रश्ट, सॉल्ट, थोड़ा समद़ चालेंगे, देख लेट लेट लेटेटल में लावड़ेंगे अब इसको अच्छे समिश करके अज़ी इसको दो मिल तक प्राइकर देखेंगे जोटीक है में प्राइकर दो मिल देखेंगे अब इसको हम ड्राइब कर दे गेंगे और ठाला हुए रहते है बनका ब्रेड लैंडने और इसके में हाफ वर पानी में बगोर कर रहा था और अब इसको मैं प्रूड प्रसेसर में टालेंगे कोशिश कर एगें कि पानी वफूँर भी नाचे झाए कुछाए करके इसमें हैट फूल और अप्राइनल, टू ग्रीन चिली, हाफ कर आलमंड फ्लावर, आलमंड फ्लावर की बजाए आप कुछ और फ्लावर भी ले सकते हैं, तो कोई भी नट्स का, आप होग का भी पाउडर ले सकते हैं, किसी भी और आप ग्राइफूड कर दो है पाउडर के बंटते हैं, या और वो फ्लावर भी ले सकतें इसकी जगते ओए, सॉल्ट और विट्टिंग सोडर, नाइस में अठीशित के लिए के लिए प्वादयर, भी प्लावर भी नोगावर, अज परफूल, प्लावर, कोई प्लावर, प्लावर, अख कमू़र, लाव अपर दुबारा इसको ब्लेंड करेंगे ताकि अच्छे से तुमाम जो दाल ब्लेंड हो जाए अच्छे से ब्लेंड हो गया है अब इसको बड़े बाउड में निकाल लेते हैं जोड़ान में हम थाट सुखुने के निकिजूर में अच्छे से अच्छे से और हम निकिते हैं हैं। जी है कोग घंद अच्छे सब्सक्राइबिक तोड़ा में अच्छे से मिक्स्कारें कि अधुराब जलाए .. कबाब को शेप दे के रखते चाहेंगे और जिस चाहिए शेप में विदे जो भी आपको पसाने देगा मैं रांड शेप में ही दूँगी शेप ही को आधे ही मिस्टरहां से मैं शेशव देरी हूँ और मैं तमाब कबाबों को आपसे प्रेज़ कर देए बस अब इतने मेले रेडी कर लिए हैं और और अब इतने को फ्राइप बना श्राइप कर लिए हैं अब इक फ्राइप पैन में 1.5 cup के क्रीब ओयल दाल रही हूं है आब इसके करण होने का वेट कर लेते हैं अब इसमें कबाब डाले के बस अब दोनों साइडों से 2-3 मिन तक यार गोल्डन प्राम होने तब पकाएंगे और इसकों शब करेंगे बससा भी फ्राइब हो चिकें और नफ-डचार होने ये झाल रेड लेंटिल मिक्स वेजिस कबाब रेडी हैं और आप इसे ट्राइ करते हैं और देशें के लिपने कैसे हैं बहुत मज़े के बने हैं बहुत टेस्टी लग रहे हैं एक ऐसा फ्रेश सा टेस्ट आरहा है तो बहुत डिलिशिस ट्राइ जोग कीजिए गार जैसा कि आपने देखा कि मैंने इसमें वेजिटेबल्स यूज की हैं कैरट भी कैबिच भी और इसमें आप अपने पसंद की और अपने जैसे बॉल बीज भी यूज कर सकते हैं यह बहुत अच्छे टेस्टी टेस्ट में लग लेएं तो ट्राइ कीजिए और एक और पाद आप आप लोग जाएं पर मैं शेयर करता हूं कि यह दाल मसूर की जब दाल है मैंने इसमें यूज की या बॉल करके भी यूज कर अपने इस आप लोग जाल एक भी यूज कर दो आप लो लोग जाला का पेश